स्टार्ट पर क्लिक करें औल प्रोग्राम्स पर क्लिक करें कोरल ड्रोग ग्राफिक्स वूट की फोल्डर पर क्लिक करें अब कोरल ड्रोग एक्स वाइब पर क्लिक करें यह कोरल ड्रोग एक्स वाइब का इंटरफीस है यह है टाइटल बार है सबसे उपर उससे नीचे मेन्यू बार है फाइल टूल्स हैल आदी उसके बाद स्टेंडर्ड टूल बार है जिस पर कट कॉपी पेस्ट आदी छोटे मोटे और कॉमनली यूज़ड शॉर्टकट फॉंक्शन्स है स्क्रिन के लेफ्ट हैंड साइट पे आपका टूल बार है यहाँ डिजाइन बनाने में उप्योगत टूल्स का प्रयोग किया जा सकता है नई फाइल क्रेट करने के लिए नियू पर क्लिक किया गया डिजाइन का नाम डालिए पूफ निजाइन का आकार डालिए अगर आपको इस में से कोई आकार पसंद नहीं हो तो आप अपनी मर्जी से चोड़ाई और उचाई डालकर साइज रख सकते हैं सेटिक्स भरने के बाद बोके पर क्लिक करें और यह है आपका निव डॉक्यूमेंट है क्या क्या आपकार आपकार आ यह हैं यह आपका color palette है जहाँ पे colors के बारे में आप यहाँ क्लिक करके आप color select कर सकते हैं यहाँ क्लिक करके आज आप एक page भी include कर सकते हैं page 1, page 2, 3 इस तरह से page 3 अब किसी भी tap पर right click करके आप इसके और विगल्बों को explore करें और इन में से किसी भी प्रकार के विगल्ब का प्रयोग करके आप यहाँ बदलाव ला सकते हैं जैसे कि page का नाम change कर सकते हैं एक duplicate page बना सकते हैं या page को delete कर सकते हैं एक बना सकते हैं जी यहत सकते हैं